हमने अपनी बेल एप्लिकेशन में भी वो धाराइं बढ़ाए जाने के लिए उन्रेबल कोर्ट से रिक्वेस्ट की है उनकी बेल हो चुकी है उन्रेबल कोर्ट से एलविस की कोई भूमिका नहीं है तो आप बड़ी अपडेट आई है और उन्सों आज भी तोटके अंदर में अप्लिकेशन दी थी वो बढ़ाई गई है तो क्योंकि हमारी एप्लिकेशन में वो धाराइं पहले नहीं थी बाद में बढ़ाई गई है तो हमने अपनी बेल एप्लिकेशन में भी वो धाराइं बढ़ाए जाने के लिए उन्रेबल कोर्ट से रिक्वेस्ट की है और देकिए बकालत में हर सी चुनोती पूर होती है कोई भी धाराय बढ़ाई जायेंग यहां सब चुनोती पूर्ण होता वकालत में कौन सी धाराएं जो पुलिस ने प्रोसीड की थी बढ़ाने के लिए वो जो पुलिस ने अप्लीकेशन दी थी उनको बढ़ाने के लिए ओन्रेबल कोर्ट के समख्ष दी गई थी और सेक्शन 22, सेक्शन 27, 27A, सेक्शन 29, 30, 32 NDPS Act इसके लिए दी गई थी लेकिन ओन्रेबल को जाया उसको कहा है कि सेक्शन 22, सेक्शन 29, 30, 32 बढ़ाया जाता है और एक सेक्शन 20 जो पहले लिया गया उसको डिलीट कर दिया गया तो इस पूरे केस में आप क्या वीकर पॉइंट देखते हैं और किन ग्राउंट पर जा रहे हैं देखें बेल तो यह है कि हमारा ग्राउं का सबस्टेंस उनकी बेल हो चुकी है और हम उसी को आधार रखेंगे तो क्या माना जाए कि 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 कोई भूमिका नहीं है पुलिस ने जो रहाव लेक सपेरा था उससे पहले इसने क्या नम पकड़ा था उसकी एफसल रिपोर्ट के आधार पे बढ़ाया एंडी पीए सेक्ट एफसल रिपोर्ट क्या कहती है आपने एफसल रिपोर्ट हमें देखने के लिए नहीं मिली है लेकिन पुलिस ने जब अपना प्रक्शन नेबल कोर्ट के सबक्ष रखा था तो उसमने कहा था कि इसमें मॉर्फिन के ततुपा जाती है जो एंडी पीए सेक्ट में कवर होता झाल